Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारत के July 2022 के CPI यानी कि Retail Inflation के बारे में, जो कि पिछले साल के मुकाबले 6.7% से बढ़ा है। हालाँकि नंबर्स एज पर एक्सपेक्टेशन रहे हैं, जिसकी वजह से इनिशियली जो स्टॉक मार्केट का रिएक्शन है वो काफी पॉजिटिव लग रहा है। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई दूसरे countries के Inflation का क्या हाल है। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम क्विकली बात करें कि भाई ये CPI यानी कि Retail Inflation होता क्या है, हालाँकि मैंने इस टॉपिक को पिछले वीडियोस में कवर किया है, लेकिन अगर आपने वो नहीं देखा है तो क्विकली हम कवर करेंगे। तो मोस्ट कॉमनली अगर हम Inflation के इंडिसेस के बारे में बात करें तो दो ऐसे इंडेक्स हैं जो कि Inflation को मेजर करते हैं। एक होता है Consumer Price Index, जिसको कि Retail Inflation बोला जाता है, और दूसरा होता है Wholesale Price Index. तो आज का जो हम वीडियो बना रहे हैं वो CPI यानी कि Retail Inflation के ऊपर बना रहे हैं। इसमें जो आइटम्स इंक्लूड की जाती हैं प्राइमरली आठ ऐसे मेजर ग्रुप्स हैं जो कि हम रोजमर्रा की जिंदगी में जो चीजें यूज करते हैं, चाहे वो food से रिलेटेड हो, housing, कपड़ों से related, transportation, electronic, medical care, education, इन सबसे जो रिलेटेड तीन सौ लगभग आइटम्स होती हैं उसको इस इंडेक्स में इंक्लूड किया जाता है। उनके जो करंट प्राइस होते हैं, जैसे कि July 2022 का डेटा है तो July 2022 का इन 300 आइटम का डेटा लिया जाएगा और उसको डिवाइड किया जाता है जिस भी पीरियड से हम उसको कंपेयर कर रहे हैं। जैसे कि अभी हम July 2021 के डेटा से इसको कंपेयर कर रहे हैं तो 300 आइटम्स का जो July 2021 में प्राइस होगा उससे डिवाइड करके 100 से मल्टीप्लाई करके जो हमारा CPI Retail Inflation है उसको निकाला जाता है। और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो जो July 2022 का Retail Inflation है भारत का वो 6.71% रहा है। और अगर हम पिछले पाँच महीने से अगर कंपेयर करेंगे, यानी कि मार्च 2022 के बाद से ये सबसे लोएस्ट लेवल पे रहा है। इससे पहले फरवरी में 6.07% था और उसके बाद ये लगातार बढ़ रहा था। इवन अप्रैल में तो 7.79% पे भी पहुँच गया था, लेकिन वहाँ से लगातार इसमें कमी देखी जा रही है और इस महीने ये 6.7% पे रहा है। और जो ब्लूमबर्ग के एनालिस्ट ने एक्सपेक्ट किया था वो 6.75% किया था। मनी कंट्रोल के एक पोल के द्वारा इसको 6.7% एक्सपेक्ट किया जा रहा था। तो हम कह सकते हैं कि नंबर्स एज पर एक्सपेक्टेशन रहे हैं। और इसी वजह से जो अभी इनिशियल रिएक्शन है स्टॉक मार्केट का, क्योंकि ये नंबर्स हमारी स्टॉक मार्केट के बंद होने के बाद आए हैं, तो जो हमारा एसजीएक्स निफ्टी फ्यूचर है उसमें पच-, अ, लगभग 50 पॉइंट्स की बढ़ोतरी देखी जा रही है। हालाँकि एक लंबा वीकेंड है तो और भी इवेंट्स होंगे, बट इनिशियली जो Inflation के नंबर्स हैं उसको पॉजिटिवली लिया जा रहा है स्टॉक मार्केट के द्वारा भी।
ओवरऑल जो Inflation के नंबर्स हैं पिछले महीने से बेटर हुए हैं, लेकिन अभी भी ये आरबीआई का एक फेलियर माना जा रहा है क्योंकि 34 कंसेक्यूटिव मंथ्स ऐसे हो गए हैं जो कि जो Inflation का नंबर है वो चार परसेंट से ऊपर रहा है। इवन कोविड से पहले ये चार परसेंट से नीचे होता था, क्योंकि जो आरबीआई का टॉलरेंस बैंड है वो दो से छह परसेंट वो Inflation को रखना चाहते हैं ऑन एन एवरेज चार परसेंट, तो चार परसेंट से ये चौंतीस महीने से ऊपर रहा है और पिछले सात महीनों से ये दो से जो छह परसेंट का टॉलरेंस रेंज है उससे भी ऊपर रहा है। दिसंबर 2021 में ये आखिरी बार छह परसेंट से नीचे था। तो ओवरऑल इसको आरबीआई का फेलियर माना जा रहा है और आरबीआई सिर्फ दो महीने अब उनके पास है इसको दो से छह परसेंट वाले बैंड के अंदर लाने के लिए। अगर वो उसमें नहीं ला पाए तो ये तीन कॉन्सेक्यूटिव क्वार्टर्स हो जाएंगे, जबकि जो Inflation है वो जो टॉलरेंस रेंज है उससे ऊपर रहेगा। अगर हम जनवरी से मार्च का डेटा देखें तो उसमें 6.3 परसेंट था और अप्रैल से जून में तो 7.3 परसेंट था। और अगर हमें July से सितंबर वाले पीरियड में इसको 6 परसेंट से नीचे लाना है, यानी कि आरबीआई के अपने फेलियर से रोकना है, तो अगले दो महीने यानी कि अगस्त और सितंबर में इसको 5.7 परसेंट के आसपास रहना होगा या उससे नीचे रहना पड़ेगा, तभी ये ओवरऑल 6 परसेंट इस क्वार्टर में आएगा। हालांकि आरबीआई के अपने फोरकास्ट के हिसाब से जो सीबी, CPI Inflation है July टू सितंबर पीरियड का, ये 7.1 परसेंट रह सकता है, तो उनके हिसाब से तो वो फेल होने वाले हैं। हालांकि कुछ और जो एस्टीमेट आ रहे हैं उनके हिसाब से भी जो थर्ड क्वार्टर का Inflation है वो 6.5 परसेंट रह सकता है, जो कि फोर्थ क्वार्टर में जाके एंड में 6 परसेंट के आसपास होगा। और 2023 के जो क्वार्टर्स होंगे वहां पे उम्मीद की जा रही है कि ये टॉलरेंस जो बैंड है दो से छह परसेंट उसके बीच में आ जाएगा। तो अगर आरबीआई फेल हो जाता है तो इसका क्या मतलब है? तो पहली बात तो जो ये मिड अक्टूबर में सितंबर का डेटा रिलीज किया जाएगा, अगर उसके बाद ये July टू सितंबर पीरियड में छह परसेंट से ऊपर रह, रहते हैं तो ऑफिशियली आरबीआई फेल होगा। अगर वो फेल होते हैं तो उनको एक रिपोर्ट सबमिट करनी होती है सेंट्रल गवर्नमेंट को, उसमें जो फेलियर होते हैं उसके रीजन बताने होते हैं। उसके बाद उनको बताना होता है कि भाई ये टारगेट में कब तक लेकर के आएंगे और उस, उसके क्या स्टेप्स होंगे, तो ये एक्सप्लेन करना पड़ेगा। हालांकि दुनिया भर में Inflation बढ़ रहा है तो आरबीआई इवन बहुत ही अच्छी जॉब कर रहा है कि उन्होंने हमारा जो Inflation है काफी अच्छे से मैनेज कर रखा है, क्योंकि कुछ दूसरे countries अगर यूएस यूके वगैरह का भी देखें तो वहां पे तो Inflation आठ से नौ परसेंट तक है, जो कि भारत से काफी ज्यादा है। और अगले महीने के Inflation की बात की जाए तो बारह सितंबर को जो अगस्त के Inflation के नंबर हैं उसको रिलीज किया जाएगा। और अब अगर बात की जाए कुछ Inflation के ब्रेकअप के बारे में और यहां से नेक्स्ट क्या हो सकता है, तो रूरल और अर्बन दोनों ही एरियाज में Inflation कम हुआ है। रूरल का जो अब Inflation है 6.8 परसेंट है और अर्बन एरिया का 6.49 परसेंट हो गया। दोनों ही नंबर जून के मुकाबले में बेटर हुए हैं।
इसके अलावा जो प्राइमरली जो Inflation में कमी आई है वो फूड आइटम्स की वजह से आई है, जैसे कि तेल, जो खाने का तेल है उसके दाम कम हुए हैं, तो उस वजह से इसमें कमी देखी गई है, क्योंकि जो Food Inflation है वो भी पांच महीने के लो पे है। पिछले महीने वो 7.75% था, वहां से घट करके July में 6.75% हो गया है। इसके अलावा अगर हम कोर Inflation की बात करें, यानी कि जो टोटल CPI Inflation है उसमें से फूड और फ्यूल, क्योंकि ये नेसेसिटीज हैं, इसको अगर हम हटा दें तो ओवरऑल वो भी 5.8% पे आया है और June में 6% था। तो ओवरऑल Inflation के नंबर अच्छे लगते हैं। तो क्या इसकी वजह से अब जो रेट हाइक है वो होने बंद हो जाएंगे? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। हालांकि ओवरऑल 7% से नीचे जो हमारा Inflation का नंबर आया, पॉलिसी मेकर को ये अच्छा लगेगा, लेकिन इकोनॉमिस्ट ये मानते हैं कि जो आने वाली सितंबर 28 से 30 के बीच में मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होगी उसमें फिर से रेट हाइक किए जाएंगे, क्योंकि जो करंट रेट हाइक साइकिल है उसमें पिछले तीन महीने में यानी कि मई के बाद से 1.4% रेट हाइक किया जा चुका है। 4% हमारी रेपो रेट होती थी मई से पहले, जो कि अब 5.4% हो गई है, क्योंकि अगस्त में भी इसमें 0.5% का इंक्रीज किया गया था। और ऐसा माना जा रहा है इकोनॉमिस्ट के द्वारा कि एंड ऑफ दिस ईयर तक ये रेट 6% के आसपास हो जाएगी, तो लगभग यहां से 0.6% बढ़ेगी। तो अगली जो सितंबर की मीटिंग है उसमें भी उम्मीद की जा सकती है कि एटलीस्ट ये 0.3 से 0.5% बढ़ सकती है। और अब अगर बात की जाए कि भाई दूसरे देशों का Inflation कैसा चल रहा है, क्योंकि Inflation ने इस टाइम पे दुनिया को परेशान कर रखा है, तो यहाँ पे आपको इंडिया के नंबर अगर आप कंपेयर करके देखेंगे तो आपको काफी अच्छा फील होना चाहिए, क्योंकि हमारा जो Inflation है अब 6.7% हो गया है और अब हम टॉप countries में लोअर साइड में आ गए हैं। हमसे अगर हम कम Inflation की बात करें तो Singapore, South Korea, Australia, France ऐसे कुछ देश हैं जहां पे Inflation कम है। लेकिन अगर हम टर्की का Inflation देखेंगे 80%, अर्जेंटीना 71%, रशिया 15%, तो ये countries का तो काफी ज्यादा है। लेकिन यूके 9.4%, यूएस जिसका कि Inflation अभी पीछे कम हुआ है, परसों इसका डेटा रिलीज किया गया था, वो भी 8.5% है। और अगर हम अपने नेबरिंग यानी कि एशियन countries की बात करें तो लेबनान में 210%, सीरिया में 139%, हालांकि ये तो वॉर जोन में रहते हैं कंट्री, लेकिन श्रीलंका में 61%, ईरान में 54%, पाकिस्तान में 25% के आसपास का Inflation चल रहा है। और अगर हम नेपाल की बात करें लगभग 8.5%, बांग्लादेश में और थाईलैंड में लगभग 7.5 से 7.6%। तो अगर ये नंबर्स देखेंगे तो आपको भारत के नंबर अच्छे दिखाई देने चाहिए। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.